प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi ने डायरेक्ट बांग्लादेश के निगरान वज़ीर आज़म मोहम्मद यूनुस को वार्न कर दिया है।
पीएम मोदी ने पहली बार किसी प्रधानमंत्री को ऐसी बधाई दी है जो बधाई से ज्यादा चेतावनी लग रही है।
भारत ने बांग्लादेश में हिंदुओं हो रहे अत्याचार पर कड़ा संदेश दिया। प्रधानमंत्री मोदी ने बांग्लादेश में अंतरिम सरकार बनने के बाद अपने पहले संदेश में ही हिंदुओं के साथ हिंसा का मुद्दा उठाया है।
कि वो बांग्लादेश के अंदर हिंदुओं की सेफ्टी को इंश्योर करे।
मोदी ने बांग्लादेश में सरकार बनने के बाद पहले संदेश में ही नई सरकार को हिंदुओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने का संदेश दे दिया है।
मोहम्मद यूनुस के ऊपर भारत का ये जो प्रेशर है बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट करने वाला है, क्योंकि भारत की जो पॉलिसी है हमेशा बांग्लादेश की फेवर में रही है।
प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस को हम हिंदुओं और अन्य सभी अल्पसंख्यक समुदायों की सुरक्षा सुनिश्चित करते हुए सामान्य स्थिति में शीघ्र वापसी की उम्मीद करते हैं।
लेकिन आज जिस तरह से बांग्लादेश के अंदर हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है, तो प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi का ये जो बयानिया है इसके ऊपर बहुत दुनिया चर्चा कर रही है, ग्लोबल न्यूज़ बन चुका है।
अगर बांग्लादेश फेल हो गया तो बांग्लादेशियों के लिए हेडेक नहीं है, वो इंडियंस के लिए हेडेक है, भारत के लिए सरदर्द। कैसे सरदर्द है? कल प्रधानमंत्री ने ऑर्डर दे दिया बीएसएफ को बॉर्डर पे शूट एट साइट, जो आएगा ठोको उसको, फिर तुम क्या करोगे? ठोको, लगा दी वहां पे Indian Army, पड़ा दो तोप से, फिर तुम क्या करोगे? सारी हेकड़ी दो मिनट में निकल जाएगी तुम्हारी।
जो है हिंदुस्तान से सिक्के चुरा चुरा के उसको पिघाल के ब्लेड बना बना के तो तुम लोगों ने देश बना दिया। अब बोलते हो हम हिंदुस्तान से आजाद हो गए। <laughs> तौबा तौबा, अल्लाह माफ करे।
क्या मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए ऐसे खड़ा हो सकता है जैसे मोदी साहब जो है बांग्लादेशी हिंदुओं के लिए खड़े हुए उनकी आवाज़ बने? प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi ने मोहम्मद यूनुस को सीधा वार्न कर दिया है कि बांग्लादेश के अंदर जो हिंदू है उनके ऊपर अटैक बंद किया जाए और उनकी सेफ्टी को इंश्योर किया जाए। इतनी बड़ी स्टेटमेंट इंडिया की फॉरेन पॉलिसी की तारीफ हो रही है, उनकी सॉफ्ट डिप्लोमेसी की तारीफ हो रही है कि देखो वो अपने हिंदुओं के लिए खड़ा है। क्या मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए ऐसे खड़ा हो सकता है जैसे मोदी साहब जो है बांग्लादेशी हिंदुओं के लिए खड़े हुए उनकी आवाज़ बने?
सबसे पहले तो एक मैं बात करना चाहूँगी चाहूँगा कि वक्त के हिसाब से चीज़ें बिल्कुल बदलती हैं, ठीक है।
ठीक है।
अभी बांग्लादेश में एक बुरा वक्त चल रहा है, ठीक है। कोई भी कंट्री है उधर किसी भी रिलीजियस का बंदा रह रहा है, कोई भी कम्युनिटी रह रही है, तो अगले बंदे को अभी टाइम है उनसे सीधा बात करने की, कि आप हमारे साथ जो नाइंसाफ़ी कर रहे हैं वो बंद करें।
ठीक है, ठीक है।
मसला ये है कि इंडिया के जो लोग हैं अभी उधर रह रहे हैं, ठीक है, उन्होंने रस्सी से बांधे मंदिरों को, उन्होंने जरक बना दिया, और जो रिलेशन है इंडिया के साथ गर्ल्स, वो सारी चीज़ें ये सोशल मीडिया पे चल रही हैं।
गर्ल्स का रेप कर रहे हैं ओपनली।
तो इस वजह से मैं कहना चाहूँगा कि ये जो चीज़ें हैं वक्त के साथ बदलेंगी। अभी टाइम आया है, उन्होंने कहा है वो काफ़ी हद तक रुक रहे हैं, क्योंकि अभी सोशल मीडिया का दौर है, हर कोई देख रहा है, ज़ाहिर सी हाँ हर चीज़, क्योंकि इक्कीसवीं सदी चल रही है, हर कोई बंदा, छोटा बंदा बड़ा बंदा, वो सोशल मीडिया पे चल रहा है, क्योंकि अभी उनके इस अमल से इंडिया में भी कुछ रेजिस्टेंस पैदा होगी।
हम्म। हम्म। हाँ, हर चीज़ हाँ पकड़ी जाती है, बिल्कुल। हाँ, इंडिया को भी डर है कि अगर बांग्लादेश में ये दहशतगर्दी ऐसे ही तो कहीं हमारे मुल्क ना शिफ्ट हो जाए, तो इंडिया का ये डर कितने परसेंट राइट लग रहा है आपको?
क्योंकि देखें ना, हर कोई अपने मज़हब की हिफाजत करता है, क्योंकि हर किसी को हक है कि वो अपने मज़हब की सब हिफाजत करे, क्योंकि वो अभी उनको टाइम है वो कर रहे हैं। अभी जो मसला बांग्लादेश में चल रहा है उसके हिसाब से वो जो उधर माइनॉरिटी जो भी रह रही है, क्योंकि अभी ना देखें कि ये स्टूडेंट का जो मामला था वो ख़त्म हो गया, अभी जो वो रिलीजियस मामला चल रहा है, तो वक्त के हिसाब से अभी देखें रिलीजियस मामला चल रहा है।
अब ये रिलीजियस मामला बने। हाँ, तो इंडिया का प्रेशर जो है बांग्लादेश को क्या रोक देगा कि मजीद हिंदुओं को टारगेट ना करो?
कोई अभी देखें अभी काबीना उनकी वो जो रिलीज़ हो गई है, उसमें स्टूडेंट भी आ गए हैं और कोई सियासी जो बंदे हैं और वो जो यूनुस कह रहे हैं वो भी अच्छा एक पढ़ा लिखा नोबेल प्राइजर कह रहे हैं।
हाँ।
अभी तो देखते हैं आगे कौन सी पॉलिसी।
हाँ। पाकिस्तान का भी अभी यहाँ पे जिक्र ज़रूर करें, क्योंकि इंडिया की बात हमने कर ली, बांग्लादेश की कर ली, पाकिस्तान की ना करें ऐसा मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान ये कह रहे हैं कि मशरकी पाकिस्तान वापस आ रहे हैं, बांग्लादेश ख़त्म होने वाला है।
नहीं, ये तो आप देखें जो यहाँ पर ऑलरेडी हैं वो इनसे खुश नहीं है कोई और एक नया क्या आएगा।
सबसे ज्यादा एंटी इंडिया सेंटिमेंट पाकिस्तान के बाद अगर कहीं है तो चीन में नहीं है, बांग्लादेश में। मैं आपको अभी बता दूं, इनका मुल्क इनके लिए बनाया, ठीक है, इनका मुल्क ईस्ट पाकिस्तान था और वहां पे पाकिस्तानी फौज ने रौंद दिया था बुरी तरीके से, लाखों मार दिए थे, 30 लाख बंगालियों को मारा था, 30 लैक्स, और 1 मिलियन यानी कि 10 लाख बंगाली औरतों का रेप करा था ऑपरेशन सर्चलाइट के तहत। यह हमूदुर कमीशन की रिपोर्ट कहती है, गौरव आर्या नहीं कह रही। हम ये भी नहीं कह रहे कि आप हमें हर साल थैंक यू बोलिए, नहीं, नॉट रिक्वायर्ड। हमें जो काम करना था हमने कर दिया। क्या Indian Army इतनी मजबूत थी कि आजादी के बाद बांग्लादेश में रुक जाती, जो नया बांग्लादेश है उसको बांग्लादेश बनने ही ना देती? जो ये लोग कहते हैं अखंड भारत अखंड भारत, तो यहां से क्यों नहीं शुरू करा? हमने नहीं करा। हमने बोला ठीक है आपका देश है, हमारा अधिकार नहीं बनता यार, हमारा कोई अधिकार नहीं बनता, ये, ये आपका है, ईस्ट पाकिस्तान इज बांग्लादेश, राम राम, पीछे मुड़ दौड़ के चल। हमारी फौज वापस आ गई। अरबों डॉलर का नुकसान, हजारों जानें, वो अलग मैटर है, आप उसको छोड़ दीजिए। हमने कुछ नहीं बोला, हम चुपचाप वापस आ गए। ये हमारी गलती थी, अब हमें लगता है ये गलती थी, तभी रगड़ना चाहिए था यार। ऐसी बात है कि देखो, मोहम्मद यूनुस कह रहा है कि भारत बड़े भाई की तरह। आज की तारीख में मैं आपको बताता हूं, यह कह रहा है कि भारत ने क्यों नहीं बातचीत करी बांग्लादेश के अंदर जो मैटर हो रहा है उसके बारे में, यानी कि शेख हसीना के खिलाफ जो सेंटिमेंट था, भारत को वो सेंटिमेंट सपोर्ट करना चाहिए था और भारत का फर्ज था कि भारत एक अच्छा नागरिक होने का सबूत दे और उस मामले में बोले कि शेख हसीना गलत है। अच्छा, हम बोले शेख हसीना गलत है, राइट, चलो शेख हसीना चली गई, शेख हसीना चली गई, अब शेख हसीना बांग्लादेश में नहीं है, अब क्या भारत बोले गलत हो रहा है? अगर भारत अभी बोलेगा गलत हो रहा है, ठीक है, चलो मोहम्मद यूनुस की बात ठीक है, अब भारत बोलेगा गलत है, इनको फिर मौत आएगी, बोलेगा भारत हमारे आंतरिक मामले में दखलंदाजी कर रहा है। ये एक और बड़ा कीड़ा है भाइयों।
ये कभी खुश नहीं होंगे। ये सिर्फ ये चाहते हैं कि जब भारत बोले तो इनकी साइड से बोले, तब भारत अच्छा है, तब भारत जितनी भी दखलंदाजी करे, यानी कि भारत ये बोले कि शेख हसीना जो थी उसने गलत करा, उसने ये करा, उसने वो करा, तब भारत की दखलंदाजी है। और दोस्तों कल ये बैठ जाएंगे अपनी कुर्सी पर मोहम्मद यूनुस, और मोहम्मद यूनुस अपनी कुर्सी में बैठने के बाद as chief adviser to the Bangladesh government, आप मान के चलिए de facto prime minister of Bangladesh, he is de facto prime minister. ठीक है जी, डी फैक्टो आप मान के चलो। टाइटल क्या है? चीफ एडवाइजर। आप बैठ गए। भारत में निर्मला सीतारमन जी जो कि फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वो कहती हैं इस आदमी को तो आता ही नहीं कुछ, होगा तेरे पास नोबेल प्राइज भाई, होगा, हमें उसका क्या करना, चाटना है तुम्हारे नोबेल प्राइज को। बांग्लादेश की इकोनॉमी का बेड़ा गर्क हो रहा है, साफ सीधी बात है। बांग्लादेश देखो, आपके पास कितना भी क्वालिफिकेशन हो, गौतम अडानी ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, ठीक है जी। अब दोस्तों गौतम अडानी, लोग कहते हैं कि साहब वो ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन 200 अरब डॉलर के ऊपर बैठा है वो, 200 अरब डॉलर के ऊपर है ना, कमाए हैं ना, अपने दिमाग से कमाए हैं। तो भाई आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन हो, कितनी भी डिग्री हो, आपने नोबेल प्राइज जीता हो, पर अगर बांग्लादेश की इकोनॉमी का बेड़ा गर्क है तो फिर बेड़ा गर्क है। जो आम वहां पे बांग्लादेशी है वो क्या खाएगा? आपका नोबेल प्राइज की फोटोकॉपी लगा के उसको खाएगा, उससे पेट भरेगा उसका? कहने की बात यह है कि कल भारत क्रिटिसाइज करे बांग्लादेश को, यही बांग्लादेशी जो कह रहे हैं कि भारत गलत था जिसने शेख हसीना के खिलाफ नहीं बोला, वही बांग्लादेशी फिर पीछे मुड़ के बोलेंगे कि तुम लोग हमारे आंतरिक मामलों में दखलंदाजी कर रहे हो, कि अगर हमारा घर जलेगा तो देखना बेटा तुम्हारा भी, अबे तुम्हारा घर हमने जलाया जो तुम हमें हुल दे रहे हो। बांग्लादेश में जो हो रहा है वो भारत करवा रहा है, तुम लोग खुद जाहिल हो, खुद तुम लोग जाहिल हो, एक दूसरे को मार रहे हो, उसमें भारत का क्या लेना है।